क्या आपको पता है एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन है, एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि Ministry of Labour and Employment Government of India के द्वारा रेगुलेट होती है और यहीं पे एक बहुत ही अच्छी वैकेंसी आई है फॉर द सोशल वर्क. तो आज हम इस वीडियो में डिटेल में चर्चा करेंगे कि इस वैकेंसी को कौन अप्लाई कर सकता है, क्या रिक्वायरमेंट है, क्या एलिजिबिलिटी है और कैसे आपको अप्लाई करना है। उससे पहले थोड़ा सा हम जान लें कि Employee Provident Fund and Miscellaneous Provision Act 1952 में आई थी और इस एक्ट के बाद ही employee provident fund organisation establish किया गया था, जिसके द्वारा जितना भी रेगुलेशन है जो कि जुड़ा हो डिपॉजिट लिंक इंश्योरेंस फंड या फिर पेंशन फंड से, उस पर ये काम करती है। तो आज हम इसमें ही चर्चा करेंगे कि यहाँ पे जो वैकेंसी आई है उसको सोशल वर्क के फर्टर्निटी कौन है जिसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और सोशल वर्क के हैं तो बिना किसी देर के चैनल को ज़रूर देखिए, सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो बिना किसी देर के डायरेक्ट एडवर्टीजमेंट को देखते हैं और समझते हैं डिटेल में। This is the advertisement which is released by the Ministry of Personnel, Public Governance and Pension Department of Personnel and Training Division by Employee Provident Fund Organization, Ministry of Labour and Employment, Government of India. This notification released on 6th of October 2022 and you can apply within the 45 days from the releasing date of the advertisement on the website. So please find the enclose the advertisement for filling of the post on deputation basis in EPFO with the request to uphold upload the same on your website. So this is the golden opportunity for the social authority. ये बहुत ही अच्छी वैकेंसी का आपको मिनिस्ट्री के अंडर यहाँ पे वैकेंसी आई है और इसकी सैलरी भी काफ़ी अच्छी है और काफ़ी अच्छा इसका जो वर्क कल्चर है वो भी काफ़ी अच्छा रहेगा। बहुत अच्छा ये अपॉर्चुनिटी है फॉर द सोशल वर्क. यहाँ पे दिया गया है कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी कि एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन के अंडर ही वैकेंसी आई है जो कि Ministry of Labour and Employment Government of India के अंडर काम करती है। तो आप इसके वेबसाइट पे भी जाके देख सकते हैं, वेबसाइट का लिंक यहाँ दिया गया है, आप चाहे तो यहाँ पे लॉगिन करके इस वेबसाइट पे जाके देख सकते हैं W W dot E P F India dot G O V dot in या फिर W W dot E P F India dot N I C dot in. इस पर जाके आप लॉगिन करके डिटेल में एडवर्टीज़मेंट को देख सकते हैं। सबसे पहले बता दूं कि ये जो वैकेंसी है वो पूरी तरह से आपको डिप्टेशन बेसिस पे होगा, काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे application are invited from the eligible candidate to fill up the following post in the various offices of the Employees Provident Fund Organisation on deputation basis. तो यहाँ पे पोस्ट का डिटेल में दिया गया है, सेक्शन ए में आपको यहाँ पे दिख जाएगा, तीन तरह का पोस्ट है। हम लोग सारे पोस्ट के बारे में चर्चा नहीं करेंगे, हम सिर्फ बात करेंगे सोशल वर्क की। तो यहाँ पे सोशल वर्क के लिए ये जो पोस्ट है वेलफेयर ऑफिसर की वो है, इसको आप अप्लाई कर सकते हैं। Those who have completed their MSW they can apply for the this post. The post name of the post is social welfare officer and the salary pay scale for this vacancy is seventh level pay scale on the brand band two that is nine hundred nine thousand three hundred to thirty four thousand eight hundred grade pay and the forty six thousand is pre revised pay. So this is all about the vacancy uh, structure of your salary scale. Now I will talk about the number of vacancy. Total number of vacancy is only one, यानी कि सिर्फ एक पोस्ट है आपको वेलफेयर ऑफिसर के लिए, जिसके लिए यहाँ पे रिक्रूटमेंट अप्लीकेशन मांगा गया है। एक और बात ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ पे डिटेल में एक नोट करके दे दिया गया है, E P F O hold the right to increase और decrease the vacancy as per requirement, यानी कि इनको अगर रिक्वायरमेंट हो तो एडवर्टाइजमेंट के बाद भी ये नंबर ऑफ वैकेंसी को घटा या बढ़ा सकते हैं। सो, यहाँ पे नोट में दिया गया, ध्यान देने वाली बात है। नाउ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे ताकि आपको पता चल सके कि इस पोस्ट को कौन अप्लाई कर सकते हैं और कैसे अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे वेलफेयर ऑफिसर के बारे में दिया गया है, देख सकते हैं यहाँ पे कुछ क्राइटेरिया दिया गया है। साथ ही नीचे आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन देखें तो यहाँ पे दिया गया है post graduate degree diploma in social service, social welfare, social work, sociology, psychology of a recognise university and institution और इक्विवेलेंट, यानी कि जो भी कैंडिडेट जिन्होंने पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री किसी भी सोशल साइंस से, लाइक स्पेशली कोई भी सोशल सर्विस हो सकता है, सोशल वेलफेयर हो सकता है, सोशल वर्क तो है ही, साथ ही सोशलॉजी और साइकोलॉजी वाले भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि जिन्होंने भी पोस्ट ग्रेजुएशन यानी कि पीजी इन सब सब्जेक्ट से किया है, they can apply for this post. But सिर्फ यहाँ पे क्वालिफिकेशन नहीं, यहाँ पे एक्सपीरियंस भी मांगा गया, बट उनके पास at least three years of experience in responsible capacity in social work in a social welfare department under the central government और स्टेट गवर्नमेंट और in any recognise voluntary social welfare organisation, यानी कि अगर आप किसी भी एनजीओ में या फिर किसी भी सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट में अगर आप सोशल वर्क के रूप में कार्यरत हैं या फिर कार्य कर चुके हैं जिसका कम से कम तीन, तीन वर्ष का अनुभव आपके पास है, तो you can apply for this post. साथ ही यहाँ पे अलग दिया गया है आर्म फोर्स पर्सनल ट्रांसफ़र के लिए क्या रूल्स है वो थोड़ा डिटेल में दिया गया है। साथ ही अदर पोस्ट जो कि जूनियर एनालिस्ट और रिसर्च असिस्टेंट का है उसके बारे में भी यहाँ पे डिटेल में दिया गया है कि उस, उस पोस्ट के लिए क्या कुछ रिक्वायरमेंट है। साथ ही यहाँ पे general condition and term of deputation in employees provident fund organisation इसके बारे में दिया गया है। यहाँ पे डिप्टेशन बेसिस पे आपका क्या रूल रेगुलेशन होगा, जैसे कि यहाँ पे दिया गया है कि शुरू के तीन साल तक आपका इनिशियल जो पीरियड होगा उसके बारे में क्या रूल है और उसमें के बाद क्या चेंजेस होंगे उसको थोड़ा सा यहाँ पे एलोबरेट करके दिया गया है। आप चाहे तो इसे डिटेल में पढ़ सकते हैं। मैं इसको थोड़ा स्किप करूँगी, जल्दी जल्दी हम लोग आगे बढ़ेंगे क्योंकि हमें बस मेन मुद्दों पे डिस्कस करना है कि क्या कुछ है।
इसी आपको नोटिफिकेशन में लास्ट में आपको परफॉर्मा ऑफ फॉर एप्लीकेशन दिख जाएगा, जो कि एनेक्सर वन करके इनक्लोज किया गया है। यहाँ पे ही आपको डिटेल में सारे डिटेल्स फिलअप करने हैं, लाइक आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, क्या नेम डेजिग्नेशन, क्या पोस्टल एड्रेस है, इस तरह का कोई अगर आपका आईडी है, ऑफिस आईडी है, ईमेल आईडी है, वो सब भी, स्टेटस ऑफ डिपार्टमेंट, ये सब भी आपको देना, मतलब जो कुछ भी आपको आपके रिलेटेड जो भी आपका प्रोफाइल है बेसिकली उसके बारे में आपको यहाँ पे डिटेल में बताना है। साथ ही अगर आप किसी जगह ऑलरेडी कार्यरत है तो वहाँ से आपको एनओसी जैसा certificate to be given by the credit controlling authority, इस तरह से कुछ कुछ सर्टिफिकेट आपको ज़रूरत हो तो बनवानी पड़ सकती है। चलिए अब सीधे ऊपर चलते हैं और यहाँ पे देखते हैं लास्ट डेट क्या है इस वैकेंसी को अप्लाई करने के लिए। तो लास्ट डेट की बात करें तो यहाँ पे लास्ट डेट के लिए साफ शब्दों में यहाँ पे दिया गया है कि the last date of submission of application is 45 days from the date of publication of advertisement, यानी कि जिस डेट को ये एडवर्टीजमेंट पब्लिश हुआ था उसके 45 दिन बाद लास्ट डेट होगा। तो चूँकि ये जो एडवर्टीजमेंट है यहाँ पे आप ऊपर देख सकते हैं, यहाँ पे डेट दिया गया है कब पब्लिश हुआ था, तो 6 अक्टूबर को हुआ था, तो 6 अक्टूबर से आप 45 दिन जोड़ लीजिए और तब तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। बट मेरा एक पर्सनल सजेशन है कि आप इसको टाइम रहते फटाफट अगर आप एलिजिबल है तो बस अप्लाई कर दीजिए। While filling the application form, if you encounter any kind of problem or any kind of technical or if any if you want any kind of clarity, then you can contact over the this email address rcihrm@epfindia.gov.in। इस ईमेल एड्रेस पे आप कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं, चाहे तो आप हेल्प ले सकते हैं या फिर यहाँ पे एक और फ़ोन नंबर दिया गया है बेसिक जो कि zero one one two six one seven zero zero nine one है, इस पर भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं और जान सकते हैं। तो बिना किसी देर के फटाफट इसको अप्लाई कीजिए अगर आप एलिजिबल है तो, और ऐसे ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन के लिए चैनल पे बने रहिए। साथ ही अगर आप कहीं देखते हैं ऐसे वैकेंसी जो कि आपको लगता है कि आप तो अप्लाई नहीं कर सकते बट मे बी ये नोटिफिकेशन किसी और को हेल्प कर सकता है, तो उस तरह का एडवर्टीज़मेंट का कोई भी डिटेल वेलकम है, आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे भेज सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको हर एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं और उसमें आप ओपनली बात कर सकते हैं या फिर आप कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हैं। दोस्तों कुछ लोगों का रिक्वेस्ट आ रहा है कि इंटरव्यू में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो बहुत जल्द ही मैं एक ऐसा वीडियो लेके आऊँगी जिसमें मैं डिस्क्राइब करूँगी और डिटेल में बताऊँगी कि इंटरव्यू में कैसे क्या-क्या क्वेश्चन मोस्टली कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और किस क्वेश्चन का जवाब आपको कैसे देना है, और मतलब इंटरव्यू को लेके जो भी गाइडलाइंस है उन पे हम चर्चा करेंगे बहुत जल्द किसी नए वीडियो में। तो ऐसे ही बने रहिए मेरे चैनल पे, और सोशल वर्क के लिए मैं भी कुछ अच्छा करना चाहती हूँ और हम सब मिलके कुछ डेफिनेटली अच्छा करेंगे। Thank you guys.